नमस्कार, स्वागत है आप सभी का स्वर्माई टाइम्स में दिन भर की बड़ी और एहम खबरों के साथ मैं हूँ दर्शितार हो रहा। सबसे पहले एक नजर आज की हेडलाइन्स पर मुंबई स्पेशल कोट में शिवसेना सांसत संजेराउत की आज फिर पेशी विश्व आदिवासी दिवस पर तीन दिवसी एफोटो प्रदर्शनी 9 अगस्ट से गार्तिय महिला क्रिकेट टीम ने जीता रज़त पदक अवर्तन ने दिशाले मनी लॉंडरिंग के एक मामले में शिवसेना सांसत संजेराउत को आज जनी सोमवार को मुंबई के एक विशेश अदालत में पेश करेंगे अदालत ने गद गुरुवार को राउत को एडी हिरास्त की अविद 8 अगस्ट तक के लिए बढ़ा दी थी अदालत ने कहा था कि एडी ने मनी लॉंडरिंग मामले में जाच में उल्लेखनी प्रगती की है इडी ने तब यह कहते हुए आठ और दिन के हिरासत मांगी थी कि उनसे धन लेन देन में नई जानकारियों का पता लगाया गया है शिव सेना नेता को उपनगर गोरे गाओं में पात्रा चौल के पुर्ण विकास में कथित्वित्ती अनिमित्ताओं के संबद में एक अगस्त को गिरफतार किया था इडी ने शनिवार को उनकी पतनी वर्षा राउट से नौ घंटे से अधिक समय तक पूछताच की थी और उनका बयान दर्च किया था 36 आशन की संस्कृती विभाग द्वारा विश्व आदिवासिय दिवस के अफसर पर 36 गड के आदिवासी समुदाय की विविद एवं अद्भुत संस्कृतियों पर केंदित तीन दिवसिय फोटो प्रदर्शन का आयोजन राइपुर घडी चौक के पास सित महन घासी दास संग्राले में 9 से 11 अगस्त किया जा रहा है फोटो प्रदर्शनी का शुभारम 9 अगस्त को दोपह 3 बजे से होने वाला है कारेकरम का शुभारम टेलीवीजन कलाकार सुधान शुपांडे मुख्यमंत्री के विशेष सलाकार प्रदीप शर्मा चथिसगर साशन के सलाकार गौडव दिवेदी संचालक संस्कृति विवेका चारे के द्वारा किया जाएगा कारेक्रम का मुख्य उदेश चतिसगड की जन जातिय जीवन के बारे में जन जन तक जानकारी पहुचाना है साथी आदिवास्यों की संस्कृति को मूल रूप में बचाय रखने और उसे संजोने में संयोग देना है इस विशेश आयोजन में शहर के जाने माने फोटोग्राफर जो विगत कई वर्षों से चतिसगड के विभिन्न ट्राइबल एरिया में स्वरूची से निरंतर फोटोग्राफिक के कारे कर रहे हैं उनकी फोटोग्राफ के माध्यम से जन समानने को इनके जीवन शहली से अफगत करा रहे हैं जिनकी फोटो इस प्रदर्शन में प्रदर्शित की जाएगी राश्टरमंडल खेल 2022 में भारतिय महिला क्रिकेट की टीम ने पहला रज़त पदक जीता जनकारी के लिए बता दे कि फाइनल मैच औस त्रेलिया और भारत के बीच खेला गया था जिसमें औस्ट्रेलिया ने भारत को 9 रणों से हरा दिया जिस पर टीम की कप्तान हरमन प्रीत कॉर्ण ने मीडिया से बात करते हुए कहा मैच हमारे पूरे हाथ में था लेकिन आकरी ओवर में हमसे कुछ गलतिया हुई जिसकी वज़े से नुकसान हुआ हमने बहुत जल्दी विकेट खोया स्वर्ण पदक मिलता तो जादा अच्छा होता लेकिन मैं संतुष्ठ हूं कि हम कुछ हासल करके जा रहे हैं इसी के साथ आपकी जानकारी के लिए बता दे कि राष्ट्रमंडल खेलों की मैडल स्टैंडिंग में भारत पाच्वे स्थान पर है जिसमें भारत ने अब तक 18 स्वर्ण, तुंद्रा रजट और 22 कास्य पदक सहित कुल 55 पदक हासल किये हैं देश प्रदेश की सभी बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और लेटिस्ट खबरों के लिए बेल आइकन को प्रेस करें